नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार में शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया में सरकार ने किया बदलाव। बिहार में सरकारी नियुक्तियों को लेकर लोगों की एक धारणा है कि यह तय समय पर पूरा नहीं होगा। ऐसे में अब बिहार सरकार ने निष्पक्ष नियुक्ति को लेकर कमर कस लिया है। बिहार में शिक्षकों की होने वाली नियुक्तियों को लेकर बिहार सरकार ने एक बड़ा प्लान तैयार किया है। नियुक्ति के दौरान होने वाली परेशानियों को दूर करने के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया की शुरुआत करने की बात कही गई है। आपको बता दें कि शिक्षकों के नियोजन बहाली प्रक्रिया में आवेदन जमा करने से लेकर merit list निकालने तक में अभ्यर्थियों की ओर से धांधली की बात कही जाती रही है, जिसको लेकर तय समय पर नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी न हो पाती है। लेकिन अब शिक्षा विभाग इस पूरी प्रक्रिया को बदलने जा रही है। अब आवेदन लेने से लेकर merit list तक की पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी और साथ ही अभ्यर्थियों की सारी परेशानी को दूर की जाएगी। शिक्षा विभाग से मिली जानकारी के अनुसार अब तक जिस तरह से शिक्षक नियोजन होता रहा है, उसमें panchayat स्तर से लेकर जिला स्तर तक में तमाम तरह की शिकायतें आती है, जिसमें सबसे ज़्यादा मामला merit list बनाते समय सामने आया है। ऐसे में शिक्षा विभाग ने नियोजन प्रक्रिया में होने वाली गड़बड़ियों को चिन्हित किया है। तो आइए जानते हैं शिक्षा विभाग ने किस किस तरह की गड़बड़ियों को चिन्हित किया है और उसमें किस तरह के बदलाव की बात कही गई है। शिक्षा विभाग ने नियोजन प्रक्रिया में इन बिंदुओं को दोषपूर्ण माना है। तो आखिर वो कौन कौन से बिंदु है, आगे हम उसको जानेंगे। एक अभ्यर्थी को 8000 से ज़्यादा नियोजन इकाइयों में अलग अलग आवेदन देना होता है। अभ्यर्थियों के समय और पैसे की बर्बादी होती है। आवेदन देने के बाद भी जो लिस्ट तैयार होता है उसमें तमाम तरह की गड़बड़ियां सामने आती है। panchayat स्तर पर और प्रखंड और कई बार तो नगर निकाय स्तर पर भी merit list में गड़बड़ी और फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर नियोजन की बात कई बार सामने आ चुकी है। पूर्व में बिना लिस्ट बनाए ही पैसे लेकर फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर अभ्यर्थियों के शिक्षक के पद पर बहाली की शिकायत के मद्देनजर निगरानी की जांच चल रही है। वर्तमान नियोजन प्रक्रिया में एक ही अभ्यर्थी हजारों नियोजन इकाइयों में merit list में टॉप पर होता है, जिसके कारण अन्य अभ्यर्थियों को नियोजन के लिए लंबा इंतजार करना पड़ता है। एक नियोजन प्रक्रिया में कम से कम दो से तीन साल लग जाते हैं। panchayat स्तर पर बहाली होने के कारण शिक्षा विभाग का सीधा नियंत्रण नियोजन इकाइयों पर नहीं होता है। शिक्षा विभाग के पास शिक्षकों की बहाली या उसके सर्टिफिकेट से संबंधित कोई दस्तावेज उपलब्ध नहीं होता है। पहले की गलतियों से सीख लेते हुए शिक्षा विभाग ने अब भविष्य में होने वाली नियुक्तियों में बड़े बदलाव की तैयारी कर ली है। शिक्षा विभाग की माने तो सातवें चरण के शिक्षक बहाली की प्रक्रिया में पूरी तरह ऑनलाइन प्रक्रिया अपनाई जाएगी। इसके तहत ना सिर्फ आवेदन ऑनलाइन किए जाएंगे, बल्कि अभ्यर्थियों की merit list भी ऑनलाइन तैयार की जाएगी। इससे एक बड़ा फायदा अभ्यर्थियों को ही होगा, जिन्हें सेंट्रलाइज आवेदन करने के कारण सभी जगह जाकर आवेदन नहीं करना पड़ेगा। इससे समय और पैसे की बर्बादी नहीं होगी। इसके साथ ही आवेदन की प्रक्रिया भी फुल प्रूफ होगी। यही नहीं, जब merit list online तैयार होगी तो अभ्यर्थियों को सर्टिफिकेट भी सेंट्रलाइज तरीके से शिक्षा विभाग के पास जाएंगे तो गड़बड़ी की आशंका नहीं रह जाएगी।
शिक्षा विभाग फर्जी शिक्षकों को लेकर फूंक फूंक कर कदम रख रहा है। शिक्षा विभाग ने पहले ही कहा है कि वर्तमान छठे चरण के नियोजन में भी शिक्षकों के नियोजन पत्र देने से पहले उनके सर्टिफिकेट और merit list की पूरी जांच कराई जाएगी ताकि कहीं भी गड़बड़ी न हो, फर्जी सर्टिफिकेट पर किसी शिक्षक की बहाली न हो। इसके लिए काउंसलिंग के बाद जिन शिक्षक अभ्यर्थियों को नियोजन पत्र मिलेगा उसके सर्टिफिकेट को पहले वेरीफाई किया जाएगा और उसके बाद उन्हें स्कूल में ज्वाइन करने की परमिशन मिल जाएगी। आपको बता दें कि छठे चरण में नब्बे हजार सात सौ प्राथमिक शिक्षक और करीब तीस हजार माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षकों के नियोजन प्रक्रिया में होना है। इन नियोजन प्रक्रिया पटना हाईकोर्ट में अटका हुआ है। आपको बता दें कि पटना हाईकोर्ट से हरी झंडी मिलने के बाद शिक्षा विभाग अभ्यर्थियों के सर्टिफिकेट को वेरीफाई करने के बाद उन्हें फाइनल ज्वाइनिंग लेटर सौंपेगा। सरकार द्वारा नियोजन प्रक्रिया में बदलाव को लेकर अभ्यर्थियों ने इसे स्वागत योग्य बताया है, लेकिन उन्होंने कहा है कि छठे चरण की बहाली प्रक्रिया जल्द से जल्द शुरू हो और अभ्यर्थियों को नियोजन सौंपी जाए। तो बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।